Hello everyone, welcome back in another session of reasoning. आज हम चैप्टर फाइव करने वाले हैं और इसमें हम देखेंगे numbers, ranking and time sequence से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, उसके टाइप्स भी देखेंगे, एग्जाम्पल भी देखेंगे और क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। इन तीनों में अगर आपका देखा जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट रैंकिंग वाला है, तो उस पर हम ज़्यादा स्ट्रेस देंगे आज। सबसे पहले number ranking and time sequence test is based on arrangement of character, person, object in a particular order based on some specific parameters. Like every reasoning chapters हमने देखा यहाँ पे कुछ ना कुछ पर्टिकुलर पैटर्न फॉलो किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे हमें अरेंजमेंट भी देखने के लिए मिलती है किसी कैरेक्टर, पर्सन या ऑब्जेक्ट की। इस चैप्टर में हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे जो sequence of number, position of person, object in row और क्यू और time sequence test accompanied by some conditions. जैसे किसी पर्सन की पोजीशन बतानी होती है या कोई ऑब्जेक्ट है रो में या लाइन में, उसकी हमें पोजीशन बतानी होती है, तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखने वाले हैं। ओके, सबसे पहले कैसे टाइप के क्वेश्चन आते हैं इस सेक्शन में हम तीन टाइप के क्वेश्चन से डील कर रहे हैं, जैसे कि number, ranking and time sequence. ठीक है, ये तीन पार्ट्स इसके होंगे। सबसे पहला जो पार्ट है हमारा नंबर टेस्ट, इसमें क्या होगा, आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे, सीरीज ऑफ नंबर या डिजिट्स होंगे and the candidates are asked to find out digits following certain given conditions. Example देखो क्या बताया, how many fives are there in following number sequence which are proceeding by seven and followed by six. So हमसे पूछा है ऐसे कितने फाइव है इस पूरे सीक्वेंस में, ठीक है, जो प्रोसीड कर रहा है सेवन से एंड जिसको सिक्स फॉलो कर रहा है। प्रोसीड मतलब उसके आगे, मतलब फाइव के आगे सेवन होना चाहिए एंड फाइव के पीछे क्या होना चाहिए, सिक्स। तो मैं इस पूरे सीक्वेंस को ध्यान से स्कैन करना होता है और बस बताना होता है कि ऐसे कितने फाइव है। तो देखो पहला जो हमें फाइव दिख रहा है यहाँ पे, उसके आगे तो सेवन है लेकिन उसके पीछे सिक्स नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट फाइव के साथ भी यही है, अगला फाइव उसके पीछे सेवन है, आगे कुछ नहीं है। अगला फाइव उसके आगे फोर है, अगला फाइव हमें दिखा वो सही है, ठीक है, इसके आगे सेवन है एंड इसके पीछे सिक्स है, तो हमें एक मिल गया वैसा। नेक्स्ट देखो और कहाँ फाइव है, यहाँ है, तो यहाँ पे भी नहीं है। सो हमें इस पूरे सीक्वेंस में दिख रहा है जो हमें कंडीशन दी थी उसके हिसाब से एक ही फाइव ऐसा है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option A. Okay, there is only one such five. ये क्वेश्चन बहुत ईजी है लेकिन ऐसे एग्जाम में आज तक कभी नहीं आया है।
रैंकिंग वाले क्वेश्चंस बहुत बार आए हैं तो हम उस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देंगे। सो हम टाइप टू पे मूव करते हैं। इसमें जनरली आपसे क्या पूछा जाता है, the rank of a person either from the top और बॉटम, फ्रॉम राइट और लेफ्ट, और the total number of person is to be find out based on the condition given. ठीक है, आपसे पूछा जाएगा एक पर्सन है, मान लो फोर्थ पोजीशन पे खड़ा है, उसके आगे इतने लोग हैं, पीछे कितने लोग हैं, टोटल कितने लोग हुए, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछ देगा। या बोलेंगे उसके आगे इतने लोग हैं, पीछे इतने लोग हैं, वो कहाँ पे खड़ा है, उसके राइट में इतने लोग हैं, लेफ्ट में इतने लोग हैं, वो कहाँ पे है। तो ऐसी क्वेश्चंस आते हैं इसमें। अब इसीलिए हमें ये जानना है कि पोजीशंस जो है या रैंक है उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं। द पोजीशन और rank can be calculated with the help of following formulas. कुछ फॉर्मूलाज यहाँ पे दिए हुए हैं। First one is total number of person in a row is equal to rank of a person from upper और left end plus rank of the person from lower और राइट एंड माइनस वन। अगर हमसे पूछा है कि टोटल नंबर कितने हैं पर्सन के उस रो में, तो हमें क्या करना होगा, उसके आगे और पीछे जितने भी लोग हैं उनको प्लस करना होगा, प्लस उसको माइनस करना होगा वन से। वन से क्यों माइनस कर रहे हैं, जैसे आपको दे दिया कि आप फोर्थ पोजीशन पे खड़े हो और आ, आपके आगे तीन लोग हैं एंड पीछे सात लोग हैं। सो, जब हम ये प्लस करते हैं तो हम फोर्थ वाले को भूल जाते हैं, ठीक है, आगे हमारे तीन हैं और पीछे सेवन है, तो जब हमने प्लस किया तो टोटल टेन हुआ, लेकिन इसका करेक्ट आंसर कैसे इलेवन है, बिकॉज फोर्थ पोजीशन पे तो आप खड़े हो ना, तो आपने पीछे के सेवन लोगों को लिया और आगे के थ्री लोगों को लिया, बट आपने खुद को काउंट नहीं किया, पर हमें यहाँ पे टोटल पूछा है तो आप भी उसमें काउंट हो गए। सो, ऐसे कंडीशन में या तो हमें प्लस वन करना होता है या तो माइनस वन। माइनस वन हम कब करेंगे, अगर आपने खुद को दोनों जगह काउंट कर लिया, मतलब आप आगे से फोर ले रहे हो तो मतलब फोर और पीछे से भी आप ले रहे हो, आपके पास सेवन है तो आपने खुद को दोबारा काउंट कर लिया तो आपने एट लिख दिया, ठीक है। सो यहाँ पे जो आपको फॉर्मूला लिखा है इसीलिए यहाँ पे माइनस करने के लिए लिखा है, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, rank of the person from upper, तो आपने खुद को ले लिया अपर के साथ और खुद को ले लिया लोअर के साथ भी। सो यही यहाँ पे बोला है because that particular place count two time, आपने पर्सन या यहाँ पे जो भी कोई चीज़ था उसको हमने टू टाइम्स काउंट किया तो हम माइनस करेंगे, और अगर हमने उसको काउंट ही नहीं किया तो हम उसके साथ वन प्लस करते हैं। अगला है, अगर हमसे पूछा है rank of the person from upper end या लेफ्ट एंड, ऊपर से उस पर्सन का रैंक कितना है या लेफ्ट से उस पर्सन का रैंक कितना है, तो हमें क्या करना होगा, total number of person in the row को माइनस करना होगा rank of that person from lower और राइट एंड। तो उस पर्सन की रैंक क्या है उसको हम माइनस करेंगे total number of person in row से और उसके साथ वन प्लस करेंगे।
अगर आपको ये चीज़ अभी समझ नहीं आ रही कि वन प्लस या माइनस क्यों कर रहे हैं, तो जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आपको बहुत अच्छे से ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अभी बस ये थ्योरी वाला पार्ट समझने की कोशिश करो कि हमें प्लस कहाँ करना है, माइनस कहाँ करना है, ठीक है। अगर हमसे रैंक पूछी है अपर एंड से तो हम टोटल पर्सन को माइनस करेंगे rank of that person from lower और right end. Next is rank of a person from lower और राइट एंड। अभी अगर हमें नीचे से पूछा है, यहाँ पे अपर ऊपर से पूछा था, अगर नीचे से पूछा है तो नीचे से भी जब हमें करना होगा तो हम सेम चीज़ करेंगे, ठीक है। Total number of person minus rank of that person from upper. अब ऊपर से कितना है वो माइनस करेंगे, यहाँ पे हमने नीचे से कितना था वो माइनस किया क्योंकि हमें ऊपर का निकालना था। अब यहाँ नीचे का दिया हुआ है, हमें ऊपर का निकालना है, उसके साथ वन प्लस करेंगे। नेक्स्ट है in case of interchanging of position. अगर पोजीशन को इंटरचेंज किया जा रहा है उस पर्सन का, मतलब वो पहले फोर्थ पे था उसको अभी सेवन्थ पे भेज दिया, या सेवन्थ पे था उसको फोर्थ पे भेज दिया, तब हम कैसे करेंगे? टोटल नंबर ऑफ पर्सन, पहले टोटल नंबर ऑफ पर्सन अगर निकालना हुआ तो initial position of the first person plus interchange position of second person. अगर दो लोग हैं तो पहले पर्सन की जो इनिशियल पोजीशन थी, मतलब स्टार्टिंग में उसकी पोजीशन क्या थी और उसके बाद चेंज करके उसकी पोजीशन क्या आई, उसको हम प्लस करेंगे और माइनस कर देंगे वन से। उसके बाद new position of second person, तो डिफरेंट क्या है उस टू पोजीशन में, उसको हम प्लस कर देंगे इनिशियल पोजीशन से। ओके, अभी एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा आपको पूरा। सो एग्जाम्पल सेकेंड हम देखते हैं, in a class boys stand in a single line. एक क्लास है जिसमें लड़कियों की एक सिंगल लाइन लगती है। One of the boys is nineteenth in order from both the end. How many boys are there in the class? So एक जो लड़का है वो नाइनटीन्थ पोजीशन पे है, आगे से भी और पीछे से भी, मतलब उसके आगे एटीन लोग हैं ना तभी वो नाइनटीन्थ पे है, और उसके पीछे भी एटीन लोग हैं तभी वो नाइनटीन्थ पे है। हमसे पूछा है how many boys are there in the class, class में टोटल कितने लड़के हैं। तो अभी हमें पता चला वो नाइनटीन्थ पोजीशन पे है और उसके आगे कितने बॉयज़ है, एटीन, और उसके पीछे कितने बॉयज़ है, एटीन। सो एटीन प्लस एटीन कितना होगा, थर्टी सिक्स। लेकिन हमसे अभी क्या पूछा है, टोटल बॉयज़ कितने हैं, यही पूछा है ना क्लास में, टोटल बॉयज़ कितने हैं, तो वो भी तो एक लड़का है जो नाइनटीन्थ पोजीशन पे है, तो हमने उसको मिस कर दिया, हमने उसके आगे के लोगों को और उसके पीछे के लोगों को काउंट किया, तो इसको मिस किया, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, प्लस वन करेंगे, तो थर्टी सिक्स प्लस वन क्या आ जाएगा, thirty seven. Okay, option B is the right answer. अब यहीं पे जो मैंने आपको फर्स्ट रूल में बताया था, दो चीज़ें हम कर सकते हैं। अगर वो नाइनटीन पोजीशन पे है तो हम नाइनटीन को ही दो बार प्लस कर सकते हैं। नाइनटीन प्लस नाइनटीन कितना हो जाएगा, थर्टी एट। और अभी हमने इसको दो बार काउंट कर लिया तो हम वहाँ से वन माइनस भी करके तब भी आता तो क्या आता, थर्टी सेवन ही आता, ठीक है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Example 3, Anu and Vijay are ranked 7th and 11th respectively from the top in a class of 31 student. So Anu की रैंक है 7th एंड विजय की रैंक है 11th। टोटल स्टूडेंट है 31। अभी हमसे पूछा है what will be their respective rank from the bottom in the class. ये हमने ऊपर से लिया जब उनकी रैंक तो ये आई, अगर हम बॉटम से नीचे से देखेंगे तो उनकी रैंक क्या आएगी। इस केस में हमें क्या करना है, पहले अनु का सॉल्व करेंगे फिर विजय का सॉल्व करेंगे। एक साथ दोनों सॉल्व करोगे तो पूरा रॉन्ग हो जाएगा। सिंपल प्लस माइनस ही करना है यहाँ पे भी। टोटल बच्चे हैं 31 और उसकी पोजीशन क्या है 7th, तो 31 माइनस 7 कितना आ गया 24। और साथ में हम क्या करेंगे प्लस 1, फॉर्मूला नंबर 3 याद है ना, तो उसमें हमने क्या किया था प्लस 1। सो यहाँ पे क्या हो रहा है 31 माइनस 7 प्लस 1, तो 31 माइनस 7 हो गया 24 और 24 प्लस 1 25। तो अनु की पोजीशन क्या हो गई 25 फ्रॉम द बॉटम। अब हम देखते हैं विजय की पोजीशन, तो विजय में भी सिमिलर करना होगा हमें। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे 31 माइनस 11, सो हमारा आएगा 20 और 20 में प्लस 1 करेंगे तो आ जाएगा 21। तो विजय की पोजीशन क्या हो गई 21। ठीक है, तो यही हमारा करेक्ट आंसर है 25 एंड 21। सो यहाँ पे आप एक्सप्लेनेशन देख सकते हो, फॉर्मूला 3 से हमने इसको ऐसे सॉल्व किया है। Next is type 3 which is time sequence test. इसमें क्लॉक एंड कैलेंडर से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। सो क्लॉक क्या है? A clock is an instrument that indicates time. It has 3 hands, short hands that indicate hour, long hand that indicate minutes and a thin long hand that indicate second. So ये चीज़ें आप सबको पता होगा, टाइम देखना सबको आता है, ठीक है। जो लंबी सुई होती है, लॉन्ग हैंड होता है, उससे हमें मिनट्स देखने के लिए पता चलता है। जो शॉर्ट हैंड होता है उससे हम आवर्स देखते हैं। एक पतली सी लॉन्ग हैंड होती है जिससे हमें सेकंड पता चलता है। द फेस और dial of clock is divided along the circumference into 12 equal parts called space and 60 equal parts called minute space. तो घड़ी जो होती है ऐसे उसमें 1 से लेके 12 तक पूरा ऐसे रहता है ना, 1 2 3 4 ऐसे घूमता है, तो उसी को बोला है 12 इक्वल पार्ट्स में इसको डिवाइडेड होता है ऐसे, एंड 60 इक्वल पार्ट्स में डिवाइडेड होता है फॉर मिनट्स। अब कुछ क्लॉक फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। In every hour both the hands coincide once. हर एक घंटा जब कंप्लीट होता है जो दोनों हैंड्स होते हैं क्लॉक के वो एक जगह पे एक साथ मिलते हैं।
The hands are in the same straight line when they are coincidence और ऑपोजिट टू ईच अदर। तो वो सेम स्ट्रेट लाइन में होते हैं अगर वो एक दूसरे से मिल रहे हैं या ऑपोजिट भी हो, ठीक है। जैसे कि जब छः शार्प बजते हैं तो एक सुई ट्वेल्व पे होती है और एक सुई सिक्स पे होती है, ठीक है, तब वो ऑपोजिट होते हैं ईच अदर के and they are straight. Then जब शार्प ट्वेल्व होता है तो दोनों एक साथ जुड़ते हैं, ठीक है। Next is when two hands are at right angle 90 degree they are 15 minute space apart. जब दो हैंड्स होते हैं, जब राइट एंगल ऐसे बना रहे होते हैं, तब उससे हमें पता चलता है कि अभी पंद्रह मिनट का उनमें स्पेस अपार्ट है। Next is when the hands are in opposite direction they are thirty minutes space apart. सबको पता है अभी ऑपोजिट डायरेक्शन में ऐसे, ठीक है। तीन बज के अगर फोर्टी फाइव मिनट हो रहा है इधर मान लो, तो इनमें आधा घंटा का भी डिफरेंस है, ये थर्टी मिनट्स ही घूम के जाएगा तभी इधर पहुंचेगा, ठीक है। तो थर्टी मिनट्स का इधर स्पेस अपार्ट है। Next is angle traced by an hour hand in twelve hour is three sixty degree. ये भी बहुत ही सिंपल सा फैक्ट है कि जब एक आवर हैंड होता है पूरा, मतलब ट्वेल्व से स्टार्ट कर रहा है सपोजली, तो वो घूम के जब आता है तो दोबारा ट्वेल्व पे, तो बारह घंटे हो जाते हैं और बारह घंटे में वो पूरा थ्री सिक्सटी डिग्री कवर करता है। ओके, स्ट्रेट लाइन जो होती है वो वन एटी कवर करता है एंड दोबारा तो वन एटी प्लस वन एटी कितना हुआ, three sixty. Okay, next is angle traced by a minute hand in sixty minute is three sixty degree. Angle अगर आप मिनट हैंड से ट्रेस करोगे विद इन सिक्सटी मिनट तब भी आपको दिखेगा कि वो थ्री सिक्सटी हुआ है। Then angle between the minute hand and hour hand of a clock is, this is theta, theta eleven by two M minus thirty H. यहाँ पे एच आर के लिए है और एम मिनट के लिए है। सो, यहाँ पे हमें ये बताया जो मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच में एंगल होता है वो क्या होता है, theta eleven by two M, M यहाँ पे मिनट के लिए जितना भी मिनट तब हो रहे होंगे, और थर्टी एच, एच यहाँ पे आर के लिए है, ठीक है। अगला है both hand of the clock occur at right angle twice in one hour, twenty two times in twelve hour and forty two times in twenty four hour. ये सब ऐसे ही दिया है, अगर आपको क्लॉक के बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे तब ये सब याद करना होगा आपको। क्लॉक के क्वेश्चन नहीं आते, इसके बाद जब हम कैलेंडर वाला देखेंगे, क्लॉक एंड कैलेंडर में कैलेंडर के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, ठीक है। तो कैलेंडर वाले पे ज़्यादा फोकस करना और रैंकिंग वाले पे ज़्यादा फोकस करना। Next is both hand of a clock occur in a straight line और are opposite once in one hour. एक घंटे में दो, दोनों जो क्लॉक के हैंड होते हैं एक बार स्ट्रेट लाइन बनाते हैं और एक बार ऑपोजिट होते हैं एक दूसरे के। Then eleven times in twelve hour and twenty two times in twenty four hour.
एग्जाम्पल देखो, Sunita leaves her house at 20 minutes to 7 in morning, reach Vinita's house in 25 minutes. They finish their breakfast with another 15 minutes and leave for their office, which take another 35 minutes. At what time did they leave Vinita house to reach their office? इसको आपको सीक्वेंस में सॉल्व करना पड़ेगा, नहीं तो गए आप। सबसे पहला पार्ट ही देखो, अभी क्या बोला है, सुनीता अपने घर से निकलती है 20 मिनट पहले 7 बजे से, तो 7 बजे से 20 मिनट पहले कितना हुआ, 6:40 ए एम, ठीक है। फिर वो विनीता के घर पहुंच जाती है 25 मिनट के अंदर, तो मतलब वो विनीता के घर कब पहुंचती है, 6:40 प्लस 25 विच इज़ सात बज के पाँच मिनट। फिर वो उनका ब्रेकफास्ट करते हैं, उसमें उनको 15 मिनट लग जाते हैं, तो सात बज के पाँच मिनट में और 15 मिनट प्लस करो, कितना आ गया, 7:20 ए एम। उसके बाद ब्रेकफास्ट करने के बाद they leave for their office ना, तो हमसे यही पूछा है कि विनीता के घर से वो ऑफिस के लिए कब निकलते हैं, तो क्या हमारा आंसर हो गया 7:20 A M. Option B is the correct answer. अभी अगर इसकी जगह हमसे ये पूछा होता कि वो ऑफिस कब पहुंचते हैं, तो 7:20 में हम और 35 मिनट प्लस कर देते। तो अगर क्वेश्चन में होता ऑफिस कब पहुंच रहे तब क्या हो जाता, eight seven fifty five A M. Okay, next, so here is the solution, you can read. Next is calendar. A calendar is a record of all the days of year. Calendar क्या है, एक रिकॉर्ड है जितने भी दिन होते हैं साल में उसका। The smallest unit of the calendar is day. Smallest unit क्या है कैलेंडर का, एक दिन। A week is a group of 7 days. A month is twelfth part of a year. A year is the time taken by earth to revolve around the sun. एक साल क्या होता है, अर्थ जितना टाइम लेता है सन का एक रेवोल्यूशन कंप्लीट करने में, उसको हम एक साल बोलते हैं। A period of 100 year is called century. Century किसको बोला जाता है, 100 सालों को। अब जो इसके क्वेश्चन आते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं, ठीक है। First is ordinary year. An ordinary year is the year which has 365 days, जिसमें 365 डेज होते हैं। Such years are not divisible by 4। ऐसे ईयर्स को हम 4 से डिवाइड नहीं कर सकते, जैसे कि 2001, 2002, 2003। Ordinary year is in the form of century are not exactly divisible by 400।
कुछ सेंचुरी के फॉर्म में होते हैं वो 400 से भी डिवाइड नहीं होते हैं। Next is leap year. Leap year सबको पता है क्या होता है, 366 डेज। और लीप ईयर जो होते हैं वो एग्जैक्टली 4 के डिविजिबल होते हैं, जैसे कि 2004, 2008, 2012। लीप ईयर जो होता है उसका सेंचुरी फॉर्म जो है वो भी एग्जैक्टली डिविजिबल होता है 400 से, जैसे कि 2000, 2400, 2800। सो इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। So example number 6 is Praveen correctly remember that his father's birthday is after 21st May but before 27th May, whereas his sister correctly remembers that their father's birthday is after 24 May but before 30 May. So आपको ऐसी सिचुएशंस दी जाती है। अभी यहाँ पे बोला है कि प्रवीण एक लड़का है, उसको याद आ रहा है कि उसके पापा का जो बर्थडे है वो ट्वेंटी फर्स्ट मई के बाद आता है और ट्वेंटी सेवन मई के पहले आता है। और उसी जगह उसकी बहन बोल रही है कि उसे भी अच्छे से याद है कि उनके पापा का जो बर्थडे है वो ट्वेंटी फोर मई के बाद आता है और थर्टी मई से पहले आता है। अभी हमें पता लगाना है कि उनके पापा का जो बर्थडे एग्जैक्ट कौन से डे पे है। सो, यहाँ पे अभी हमें क्या करना होता है, हम कॉमन डेज देखेंगे। अगर देखेंगे हमें तो हमें ये पता चल रहा है कॉमन डे जो है वो है ट्वेंटी फाइव एंड ट्वेंटी सिक्स, क्योंकि इसने बोला है ट्वेंटी सेवन से पहले आता है, तो मतलब इसने अगर थर्टी बोला है तो मैटर नहीं करता, जो भी डे है वो ट्वेंटी सेवन से पहले है। और यहाँ पे जो इसने बोला है वो है ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर के बाद है, तो ट्वेंटी फोर के बाद बचा twenty five and twenty six, because twenty seven से पहले है और ट्वेंटी फोर के बाद है, तो या तो उनका बर्थडे क्या है ट्वेंटी फाइव को या तो ट्वेंटी सिक्स को। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। ओके, ऐसे सिचुएशन में हमें दोनों के कॉमन डेज को या डेट्स को देखना होता है, उसके बाद आंसर आइडेंटिफाई करना होता है। अगर ये ट्वेंटी फोर की जगह ट्वेंटी फाइव बोलती तो हमें साफ-साफ पता चल जाता कि उनका बर्थडे ट्वेंटी सिक्स को है, या ये ट्वेंटी सेवन की जगह हमें ट्वेंटी सिक्स दिया होता तो हमें पता चलता वो ट्वेंटी फाइव को है। ठीक है, अभी दो डेज कॉमन आ रहे हैं इसलिए option D is the correct answer. Next example is if the day after tomorrow is Sunday. ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं, इस पे ध्यान देना। What was the day before yesterday. अभी बोला है day after tomorrow is Sunday, कल के बाद जो डे आएगा वो संडे है, तो कल से पहले वाला डे कौन सा था? सो यहाँ पे देखो संडे से पहले क्या आएगा, सैटरडे, तो मतलब आज क्या है फ्राइडे, तो हमने बोला ना day if the day after tomorrow is Sunday, तो फ्राइडे के बाद क्या आता है सैटरडे, और सैटरडे के बाद आएगा संडे। और हमसे पूछा है।
कल के पहले वाला दिन, तो मतलब आज फ्राइडे है, उसके पहले वाला दिन, उसके पहले के पहले वाला दिन, तो फ्राइडे से पहले क्या आता है? थर्सडे, और उससे पहले क्या आता है? वेडनेसडे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वेडनेसडे। अब हमने जो भी पढ़ा उससे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। पहले नंबर टेस्ट से कर रहे हैं। How many sevens are preceding by 9 and followed by 6 in the following number series. So एक नंबर सीरीज़ यहाँ पे आपको दी हुई है, यहाँ पे आपको क्या बताना है कि कितने ऐसे 7 हैं जो जिनके आगे 9 है और उनके पीछे 6 है। पहला 7 कुछ भी नहीं है, दूसरा 7 इसके आगे 9 है और पीछे 6 है, तो हमें एक मिल गया, ठीक है। और देखो 7 कहाँ है, यहाँ पे 7 है, इसके आगे 9 है बट पीछे 2 है। यहाँ पे एक और मिला हमें, इसके आगे 9 है पीछे 6 है, तो एक और मिल गया। दैट्स इट। टोटल कितने हैं? 2। Option A is the correct answer. Next is how many such fives are there in the following number sequence, each of which is preceded by 3 or 4 but not followed by 8 or 9. उनके आगे 3 या 4 होना चाहिए बट उनके पीछे 8 या 9 नहीं होना चाहिए, ठीक है। नंबर क्या है हमारा? 5। तो इस सीक्वेंस में हमें देखना है। सो, यहाँ पे हमें एक 5 मिला लेकिन इसके बाद पीछे 9 है तो हम इसको काउंट नहीं करेंगे। दोबारा हमें एक 5 मिला, इसके, इसके आगे 3 या 4 नहीं है। देन हमें एक 5 मिला जिसके आगे 4 है और पीछे 8 या 9 नहीं है, तो हमें एक मिल गया। नेक्स्ट हम देखते हैं दोबारा ये 5 मिला तो इसके आगे 3 या 4 नहीं है। यहाँ पे एक 5 मिला, इसके आगे 3 है लेकिन इसके पीछे 8 है, तो हम इसको काउंट नहीं करेंगे। नेक्स्ट हमें 5 मिला, इसके आगे 4 है और पीछे 6 है, तो हम इसको दोबारा काउंट करेंगे तो हमें एक और मिल गया। नेक्स्ट इज़ 5, यहाँ पे पीछे 7 है और आगे 3 है, तो हम इसको काउंट कर सकते हैं। 3 हो गया। दिस 5 इसके आगे 3 नहीं है तो हम इसको नहीं काउंट करेंगे। दोबारा 5 मिला, इसके आगे भी 3 नहीं है। यहाँ पे 5 मिला, इसके आगे 4 है एंड पीछे 2 है, तो हम इसको काउंट करेंगे। सो, अभी हमें 4 5 मिल गए हमारे कंडीशन के according. Next and the last fifth, ये भी हमारा कंडीशन जो दिया है उसको फॉलो कर रहा है, इसके आगे 3 है और पीछे 1 है, तो हमें टोटल 5 फाइव्स मिल गए। Option D will be the correct answer. Next question है टाइम सीक्वेंस का, question number 3। Samant remember that his brother's birthday is after 15 but before 18. So Samant है, उसको याद है कि उसका भाई जो है उन उसका बर्थडे 15 के बाद है और 18 से पहले है फेब्रुअरी मंथ पे। While his sister remember that her brother's birthday is after 16 but before 19. वहीं उसकी सिस्टर को याद है कि उसका भाई जो है उसका बर्थडे 16 के बाद है और सेवन, अ, 19 से पहले है।
On which day of February is Samant's brother's birthday. So यहाँ पे भी हमें सेम चीज़ देखना है, दोनों में कॉमन क्या है। यहाँ पे इन्होंने बोला है फिफ्टीन, एटीन और इन्होंने बोला है sixteen and nineteen. So common क्या आ रहा है देखो, कॉमन आ रहा है सेवनटीन। अगर हम देख रहे हैं फिफ्टीन और एटीन के बीच में क्या है तो वो है सिक्सटीन एंड सेवनटीन, ठीक है, सिक्सटीन एंड सेवनटीन। और सिक्सटीन से लेकर नाइनटीन के बीच में कॉमन क्या है, सेवनटीन एंड एटीन। और इसकी सिस्टर ने क्या बोला है, सिक्सटीन के बाद है, तो हम सिक्सटीन को काउंट नहीं कर सकते। और ब्रदर ने क्या बोला है, एटीन से पहले है, तो एटीन को भी काउंट नहीं करेंगे। तो कॉमन क्या बचा, seventeen. Correct answer will be seventeen. Next देखते हैं, Sangeeta remember that her father's birthday was certainly after ninth but before thirteenth of December. अभी यहाँ पे संगीता है, उनको याद आ रहा है कि उनके फादर का बर्थडे एट के बाद है और थर्टीन से पहले है दिसंबर मंथ में। उसकी सिस्टर है नताशा, उसको याद आ रहा है कि उसके पापा का बर्थडे जो है वो नाइन्थ के बाद है एंड फोर्टीन्थ से पहले है। अभी हमें दोबारा यहाँ पे डेट बतानी है। सो, जो हमने पिछले क्वेश्चन में किया वही चीज़ यहाँ पे भी फॉलो करेंगे। एट से थर्टीन के बीच के डेट्स देखने हैं हमें, तो एट के बाद क्या आता है, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, ठीक है, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व। एंड अगर हम नाइन से फोर्टीन के बीच में देखेंगे तो आएगा टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन। तो अभी जो डेट रेंज दी है वो काफ़ी लंबी दी है, ठीक है। अगर हम कॉमन देखें तो क्या आ रहा है, कॉमन आ रहा है ten, eleven and twelve. Ten, eleven and twelve तीनों ही कॉमन आ रहा है। तो हमको एक पर्टिकुलर डेट नहीं बता सकते ऐसे क्वेश्चन में, या तो आपको देगा ऑल दी अबव या तो डाटा इनएडुकेट। तो यहाँ पे क्या दिया है, डेटा इनएडुकेट, तो हम ऑप्शन डी को करेक्ट आंसर मार्क करेंगे, ठीक है। पिछले क्वेश्चन में हमें एक ही डेट कॉमन मिल रहा था, इसलिए हमें पता चल गया कि वो ही डेट है। यहाँ पे हमें कोई भी डेट कॉमन नहीं मिल रहा। Next is question number five, the day before the day before yesterday is three days after Saturday, what day is today. So सबसे पहले यहाँ पे जो दिया है उसको देखो, सैटरडे से हमें बोल रहा है तीन दिन बाद, ठीक है। तो सैटरडे के तीन दिन बाद क्या आएगा, संडे, मंडे, ट्यूसडे। सो हमें मिल गया ट्यूसडे। उसके बाद हमें बोला है day before and day before दो बार, तो ट्यूसडे के बाद क्या आता है, थर्सडे एंड फ्राइडे। ओके, तो हमें उससे ये पता चल गया जो आज का दिन है वो क्या है, फ्राइडे। ऑप्शन डी जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
Next question is, today is Monday, after 61 days it will be. आज अगर मंडे है तो 61 डेज के बाद क्या होगा? सो, अभी हमने कैलेंडर के जब कुछ फैक्ट्स पढ़े थे तब पत, हमने ये पढ़ा कि एक हफ्ते में 7 दिन होते हैं, ठीक है। सो, हर एक दिन जैसे मंडे है तो वो हर 7 दिन बाद रिपीट आएगा। तो आज अगर मंडे है और हमसे पूछा है 61 डेज़ बाद क्या होने वाला है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हम 7 के मल्टीपल्स देखेंगे एंड ये देखेंगे कि 61 के क्लोज क्या है। सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स एंड सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री। सो मंडे कब रिपीट होगा? अराउंड 9 वीक बाद and it will be sixty third day. Okay, पर हमसे यहाँ पे पूछा है सिक्सटी फर्स्ट। 63 में जब हम 2 माइनस करेंगे तो हमें 61 मिलेगा, तो मतलब मंडे के हमें 2 बैक जाना होगा। सो मंडे से पहले आता है संडे और उससे पहले सैटरडे, तो 61 डे बाद क्या होगा? Saturday. Correct answer is option B. Next question is based on ranking. Question number 7, Manik is fourteenth from right end in a row of 40 boys. So Manik जो है वो फोर्टीन्थ पोजीशन पे है, टोटल बॉयज़ हैं 70, ठीक है, और ये हम राइट एंड से ले रहे हैं। What is his position from the left end? Left end means पीछे से उसकी पोजीशन क्या होगी, हमें ये बताना है। सो, हमने इसके फॉर्मूले देखे हुए हैं, हमें पता है ऐसे सिचुएशन में क्या करना होता है। सो, हम 40 से 14 को माइनस करेंगे। जब हम 40 माइनस 14 करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 26, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना होता है, प्लस 1 भी करना होता है। यहीं पे आप गलत करोगे, आप सिर्फ यहाँ पे माइनस कर दोगे, देखोगे 26 तो ऑप्शन में है और उसको कर दोगे। इसके बाद हमें प्लस 1 भी करना होगा क्योंकि 14 तो उसकी पोजीशन खुद है, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे हम प्लस 1 भी करेंगे, तब हमें क्या मिलेगा, 27, and 27 is the correct answer. Next is, in a class Neha's rank is 21st from the top and 30 from the bottom. आगे से इसकी रैंक है ट्वेंटी फर्स्ट एंड बॉटम से इसकी रैंक है 30। हमसे पूछा what is the total number of student in the class, class में टोटल स्टूडेंट कितने हैं। सो, इसके लिए क्या करना होगा, टोटल स्टूडेंट वाला जो फॉर्मूला था वो लगाएंगे, ठीक है। So total number of student is equals to to total of both side rank. तो हम दोनों साइड के रैंक को क्या करेंगे, प्लस करेंगे एंड उसके बाद 1 से माइनस करेंगे क्योंकि नेहा को हम दो बार काउंट कर रहे हैं यहाँ पे। 21 प्लस 30 कितना आएगा, 51, और 51 से 1 माइनस करेंगे तो आ जाएगा 50।
यहाँ पे आपको यही वाली चीज़ें याद रखनी है, कहाँ पे आपको प्लस वन करना है और कहाँ माइनस वन करना है, क्योंकि यहाँ पे आप ऑप्शन देखो बहुत क्लोज आते हैं। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या है? Option C, total number of students are 50। Next is some boys are sitting in a row. P is sitting fourteenth from the left, Q is seventh from the right. If there are 4 boys between P and Q, how many boys are there in row? ये थोड़ा डिफिकल्ट है, इसको ध्यान से समझना। ओके, यहाँ पे बोला है कुछ लड़के हैं रो में बैठे हुए हैं। P जो है, P एक लड़का, वो फोर्टीन्थ पोजीशन पे बैठा है लेफ्ट से। ठीक है, लेफ्ट से वो फोर्टीन पोजीशन पे है, और जो Q है वो सेवेंथ पोजीशन पे है राइट से। सो इसके लिए आप एक डायग्राम जैसे बना सकते हो। ठीक है, मान लो ये आपका P and ये Q, तो Q इधर राइट से बैठा है सेवेंथ पोजीशन पे और P इधर से लेफ्ट पे फोर्टीन्थ पोजीशन पे। इनके बीच में 4 स्टूडेंट है। हमसे बोला है टोटल कितने हैं, तो क्या करेंगे, इधर से फोर्टीन्थ तो मतलब 14 प्लस बीच में 4 है और प्लस 7, इन सबको प्लस करके आएगा 25। तो टोटल कितने हैं वहाँ पे, 25। एक बार ऐसे रफ डायग्राम बना के करोगे आराम से बन जाएगा। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, कहाँ पे लेफ्ट दिया है, कहाँ पे राइट दिया है, बीच में कितने लेने के लिए बोले हैं। Next question number 10, in a row of boys Ranjan is 10th from right, Suraj is 10th from left. Ranjan जो है राइट से 10 है और सूरज जो है वो लेफ्ट से 10 है। ठीक है, रंजन और सूरज अपनी पोजीशन को इंटरचेंज कर रहे हैं। रंजन सूरज की जगह पे जा रहा है और सूरज रंजन की जगह पे आ रहा है। Suraj will be twenty seventh from the left. अब जब ये अपनी पोजीशन चेंज कर रहे हैं तो उसके बाद सूरज जो है वो ट्वेंटी सेवेंथ पोजीशन पे आ जा रहा है लेफ्ट से। Which of the following will be Ranjan's position from the right? So इसके लिए भी फॉर्मूला था, याद आया? हमें इसमें क्या करना होगा, पहले हम टोटल नंबर ऑफ बॉयज़ निकालेंगे। तो टोटल नंबर ऑफ बॉयज़ निकालने के लिए हमें सूरज की न्यू पोजीशन को और रंजन की ओल्ड पोजीशन को प्लस करना होगा। तो सूरज की न्यू पोजीशन क्या है, ट्वेंटी सेवेंथ, एंड रंजन की ओल्ड पोजीशन है 10। 27 प्लस 10 क्या हो जाएगा, 37, और उसमें से हम 1 माइनस करेंगे तो आ जाएगा 36। अब नेक्स्ट हमें पता चल गया टोटल कितने हैं, 36। तो रंजन टेंथ पोजीशन पे था, तो अब हम करेंगे 36 माइनस 10 प्लस 1, तब हमें क्या मिल जाएगा, 36 माइनस 10 करने से आएगा 26, और 26 में प्लस 1 करेंगे तो 27। तो अगेन इसकी पोजीशन भी क्या हो जाएगी, 27। पहले दोनों की टेंथ पोजीशन थी, अब दोनों की पोजीशन हो जाएगी 27। जो चार आपको फॉर्मूले बताए थे इसमें आपको वो याद रखना है, क्वेश्चंस आपके सारे बन जाएंगे उसी से।
नेक्स्ट है in a class of sixty where number of girls are twice than of boys, Kamal rank seventeenth from top. If there are nine girls before Kamal, how many boys are after him in rank? इसका सोल्यूशन देखो, इसमें आपको रेशियो एंड प्रोपोर्शन भी आना चाहिए। हमें बोला है टोटल स्ट्रेंथ इज सिक्सटी और बॉयज़ जो हैं वो हाफ है या गर्ल्स जो हैं बॉयज़ की डबल है। जब बॉयज़ रेशियो गर्ल्स करेंगे तो वन बाई टू हो जाएगा, क्योंकि बॉयज़ की रेशियो वन है और गर्ल्स की उनसे डबल है, विच मीन्स हम सिक्सटी का वन रेशियो टू करेंगे तो हमें मिलेगा ट्वेंटी बॉयज़ एंड फोर्टी गर्ल्स। अभी कमल की रैंक है सेवनटीन्थ पोजीशन, मतलब उसके आगे सिक्सटीन बच्चे और हैं, ठीक है, जिसमें से नाइन क्या है, गर्ल्स हैं, और सेवन कितने हैं, बॉयज़ होंगे। कैसे सेवन बॉयज़ होंगे, सिक्सटीन माइनस नाइन करो सेवन आ जाएगा, ठीक है। तो आगे अगर नाइन गर्ल्स हैं उसके आगे तो सेवन बॉयज़ होंगे। अब हमसे पूछा है उसके पीछे कितने बॉयज़ बच रहे हैं, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ बॉयज़ क्या है वो हमें पता चल गया ट्वेंटी, और उसके आगे सेवन बॉयज़ है, तो मतलब twenty minus seven minus one, minus one Kamal के लिए कर रहे हैं हम, ठीक है, तो कितना आ गया ट्वेल्व बॉयज़। सो इससे हमें ये पता चल रहा है there are twelve boys behind Kamal. So answer will be option number C. Next is question number twelve, reaching the place of meeting on Tuesday fifteen minutes before eight thirty, Akshat found himself half an hour early than the man who was forty minutes late. What was the scheduled time of meeting? So अभी क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो। एक मीटिंग प्लेस पे पहुंचना था, ठीक है। सो अक्षत जो था उसने देखा कि वो मीटिंग प्लेस पे पहले ही पहुंच गया है। कितने पहले पहुंच गया है? एट थर्टी से फिफ्टीन मिनट्स पहले, तो मतलब वो एट फिफ्टीन पे वहाँ पे पहुंच गया है। उसके बाद उसको रियलाइज़ हुआ कि वो वहाँ पे आधे घंटे पहले आ चुका है। अगर उस मैन से कंपेयर करें जो आने वाला था और वो फोर्टी मिनट लेट है, ठीक है। सो वो आधे घंटे पहले आया उससे, तो यहाँ फोर्टी माइनस थर्टी करेंगे तो मतलब टेन मिनट वो लेट आया, ठीक है। What is this schedule time for meeting? तो मीटिंग का शेड्यूल टाइम है आठ बज के पाँच मिनट। सो फिर से एक बार देखो इसको समझने के लिए, अक्षत जो है वो एट थर्टी से फिफ्टीन मिनट पहले आया, मतलब वो एट फिफ्टीन पे वहाँ पे आ गया। जब वो वहाँ पे गया तब उसने देखा कि उसके साथ जिसकी मीटिंग थी वो मैन फोर्टी मिनट्स लेट है, ठीक है, और वो थर्टी मिनट्स लेट है। तो मतलब जो भी उनकी मीटिंग की शेड्यूल टाइम थी दोनों ही लेट आए हैं। जो मैन है वो 40 मिनट्स लेट है और जो अक्षत है वो 30 मिनट्स लेट है। यहाँ पे आप कंफ्यूज हो रहे होगे कि वहाँ पे क्या लिखा है, हाफ एन आवर अर्ली, तो उसने कंपेयर किया है मैन से, तब उसने हाफ एन आवर अर्ली बोला है। तो मतलब अक्षत 10 मिनट लेट था मीटिंग के लिए और वो जो मैन है वो 40 मिनट्स लेट था मीटिंग के लिए। सो, अगर हम देखें वो 8:15 पे वहाँ से आता है और उससे हम 10 माइनस करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि 8:05 पे उनकी मीटिंग थी। Okay, so this was our last question and today's quote is confidence come from discipline and training. As many of you tells me that I'm not confident enough even after reading the chapter or even after preparing. So confidence is not a magical thing. It comes if you are disciplined enough and if you are training well for it. The more you practice something in a disciplined manner, the more you will get confident. So thank you for watching. I'll see you all in the next session.